नमस्ते एवरीबन स्वाकते आप समीका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर दिस इस दिव्या आप वेरी वूट इवनिंग तो एक बहुत इवनिंग तो एक बहुत इपॉर्टेंट सीरीज जो हम लोगी चल रही है तेज स्वे एस बी आई प्यो आईबी पी एस पी ओ और सेलेक्शन सीरीज तो उसके आज क्लास नमर्ट है इससे पहले मैंने दो ले ली हैं जिसमें हम लोगोंने बेसिक इनिक्वालिटी की बात कर ली है बाकी आगे आपके सेलेक्शन सीरीज ए कंटीनू रहेगी कुछ दिन हो सकता कि आपको दो दो वीडियो प्रवाइट कर दू जिसने के आपको लोगी सेलेक्शन सीरीस में आपको जादा वीडियो मिलती रहें ओके so today your day नमर 3 और class नमर 3 तो let's play with reasoning and hashtag selection series ठीक है अच्छा गाइस स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा एक हो अपना डेली का जो रहता है न वो कर ले चैनल को सब्सक्राइब कर देना आगे पढ़ना हो तो वीडियो को लाइक कर देना हमको भी खुछी हो कि आप उमें पसंद कर रहे हो ठीक है चलिए तो यह दिस दो डेली श जैसा कि you know I am an academy educator as well as तो वहाँ पर Unacademy का हर आफ्टें एक टेस्ट होता है यह टेस्ट क्यों रखा जाता है जिससे कि आप अपने स्पीड और accuracy अच्छी कर सको this is completely free of cost हर संडे को होता है दस बजे और इसके थुरू आप as a gift Unacademy का plus subscription जीर सकते हो ठीक है और अगर आपके एक अच्छी ranking बन रही है तो free of cost भी देखने को मिल सकता है बाकि आप यह भी बोल सकते हो कि आपको इसमें काफी बड़ा discount भी देखने का मुखा मिल सकता है तो आपको करना क्या है वस enroll करना है enroll के लिए आपको मेरा code यूज करना है मेरा code है dvz live लिंक आपको वीडियो के description में मिल जाएगा best platform for bank preparation और अगर direct plus लेना चाहते हो तो आप directly अपने according plus ले सकते हो चलिए तो बिना किसी देरी के हम लोग session को start करेंगे और floor based puzzles को बनाने का क्या तरीका है वो देखेंगे this is your first puzzle but definitely याल जैसे कि आपको पता है पहले आपको तीन मिनट का टाइवल दूँगी जो लोग practice कर रहे बाकी जो basic से कर रहे हैं वो लोग थोड़ा सा वेट करो मैं तीन मिनट के बाद समझाओंगी झाल समय समय कर वेटैंगी जो थोड़ा से वाउ slow के लेटी मिन तीन मिन तीन मिन गोगे देना plan सताखल भी जोगशगी जो ड़कती है तीन झाल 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 तो हमको with question solve करना है का without question सुनू जब statements के अंदर even, odd या फिर floor numbers की बात की जा रही है तो फरां diagram बनाएंगे मतलब की अपने floor number note down करेंगे लेकिन जब आपको feel हो रहा है यार कोशन में कुछ बाती नहीं हुई है तो इसका मतलब आपको ही diagram नहीं बनाओगे और direct solve करोगे और वो कैसे क्या होगा वो आपको आगे पता लगेगा 6 people live in a 7 story building मैंने पहला ही वेकेंट ले लिया है आपको वेकेंट समझ में आएगा जब भी वेकेंट आए तो I suggest कि वेकेंट में आपको हमेशा diagram बनाना है 7 store की एक building है जिसमें ground floor 1 है और top 7 है हमने यहाँ पर 7 floor जो हैं ले लिये अब मैंने आपको बोला वेकेंट में आपको कुछ नहीं सोचना डारेक diagram बनाना है आज कल normal floor से वेकेंट ज़ादा आने लग गया थोड़ा trending में ज़ादा है आपको बोला गया है लोग 6 है और एक वेकेंट floor है इस बात का ख्याल करना है बाकि आपको इस बात का ख्याल करना है कि जैसे कि माल लो there are two floor between F and E अब F और E के बीच में दो floors की बात हुई है या फिर दो persons की बात हुई है इस बात का ख्याल रखना क्योंकि अगर मैं बोलू कि E और F के बीच में दो floor है तो बस बात खतम लेकिन अगर मैं बोलू E और F के बीच में दो person है तो ये वाला diagram भी सही है और इसे के अंदर हम एक और floor लगा सकते हैं ये भी सही है में भी कि कोई एक weekend हो जाए clear अब आते हैं E even पर है इसका मतलब है या तो 2 पर होगा 4 पर होगा और 6 पर होगा आगे बूला गया है E के एकदम उपर है आगे बढ़ो F ground पर नहीं है सबसे नीचे नहीं है 2 floor between F and E अब लिंग्यम E से possibility एक बार हमने E को 6 पर लिया एक बार हमने E को 4 पर लिया एक बार 2 पर लिया E के एकदम उपर A आना है This is your done अब F और E के बीच में 2 floor है 1, 2 F इदर भी हो सकता है और इदर भी But you know na clearly कि F नीचे की तरफ में नहीं जाएगा पहली बोल दिया गया है तो इसका मतलब कि हमको 100% clear हो जाता है कि भाई आपका F उपर ही आएगा 2 छोड़ कर F ये वाली लाइन भी डन More than only one person B and F अब ध्यान दो B और F के बीच में एक person की बात की जारी है मतलब कि ऐसा भी हो सकता है B यहाँ आजाए और B यहाँ आजाए यहाँ बात करें तो आप कुछ भी कर लो एक person B और F के बीच में कभी नहीं होगा यहाँ पे भी आपका हो सकता है More than one person B and E अब B के बीच में एक से जादा लोग हैं तो B यहाँ होगा मतलब यह कभी भी वेकेंट नहीं हो सकता क्योंकि B और F के बीच में एक person है definitely आपका भी जोगा वो यहाँ होगा मतलब यहाँ definitely कभी भी वेकेंट नहीं हो सकता F doesn't near vacant F के बगल में vacant नहीं है तो यह vacation हो जाएगा यहाँ F के बगल में नहीं है, यह weekend हो जाएगा D C के उपर है, यह हमारा D और C decide At most 2, देखो दो तरीके की ठीजे होती है एक होता है at least और एक होता है at most At least का मतलब होता है कम से कम मतलब मैं बोलू कि भाई आपके पास कम से कम 2 पहन है 2 से जादा हो सकते हैं बथ कम से कम 2 ही है मैं आपके पास भूलू, जादा से जादा 2 पहन है तो 2 से जादा कभी नहीं होँगे, 2 से कम हो सकते हैं तो D यह के और vacant के बीच में 2 से जादा नहीं होने चाहिए यह 0 है बट यहाँ पे दो से जादा है Possibility गलार, this is your final answer उमीद कलती हूँ आशा कलती हूँ आपको floor base का weekend समझ में आया चलिए puzzle number second one more weekend क्योंकि weekend important है यह कलती हूँ आपकोस लेकर झाल, हाँthinking हुए एक हुए यूब एक उठा समेह, हot दूए आपकोस, क्या कर दो लेखिए क्या हुए आपकोस हुए। झाल्याओे याउ हुए। मैंस अ associates क्या हुए क्या हुए आपकोस हुँ ऑर खि bassOoh झाल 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 झाल